जय हिंद साथियों, आज की इस gk quiz वीडियो में हम आपसे 10 क्वेश्चंस पूछेंगे। प्रत्येक क्वेश्चंस के आंसर को सोचने के लिए हम आपको 5 सेकंड का मौका देंगे। अगर आपको 5 सेकंड से ज्यादा का समय चाहिए तो वीडियो को वहीं रोक करके आंसर सोच सकते हैं। उसके बाद हम आपको उसका उत्तर बताएंगे और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। मात्र इस 4 से 5 मिनट की वीडियो से आपको प्रत्येक क्वेश्चन से 3 से 4 gk फैक्ट मिलेंगे, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और अपने general knowledge को बढ़ाते रहिए। तो चलिए बिना वक्त गंवाए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
क्वेश्चन है, किस कवक के कारण मनुष्य में गंजेपन का रोग हो जाता है? टीनिया कैपिटिस कवक के कारण मनुष्य में गंजेपन का रोग हो जाता है, इसलिए सही ऑप्शन है A tinea capitis. Next question है, ब्रिटिश सरकार ने पहली बार यह घोषणा कब की कि उनका मंशा भारत में धीरे धीरे एक उत्तरदायी सरकार बनाने की है? भारत सचिव लॉर्ड मॉन्टेग्यू द्वारा 20 अगस्त 1917 को ब्रिटेन की कॉमन सभा में एक प्रस्ताव पढ़ा गया, जिसमें भारत में प्रशासन की हर शाखा में भारतीयों को अधिक प्रतिनिधित्व दिए जाने की बात कही गई थी। इसे मॉन्टेग्यू घोषणा कहा गया। इसलिए सही ऑप्शन है डी अगस्त 1917 की घोषणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बीमारी फफूंद यानी कवक के कारण होती है? दमा, एथलीट फुट और खाज, ये सभी बीमारियां कवक द्वारा फैलती हैं, इसलिए सही ऑप्शन है डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? सही ऑप्शन है बी सर सिरिल रेडक्लिफ। भारतीय महाद्वीप के भारत पाकिस्तान विभाजन में जिन मुख्य लोगों ने हिस्सा लिया वो थे Mohammad Ali Jinnah, Lord Mountbatten, Cyril Radcliffe, Jawaharlal Nehru, Mahatma Gandhi एवं दोनों संगठनों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के कुछ प्रमुख कार्यकर्तागण। इन सब में सबसे अहम व्यक्ति थे सिरिल रेडक्लिफ, जिन्हें ब्रिटिश हुकूमत ने भारत पाकिस्तान के विभाजन रेखा की जिम्मेदारी सौंपी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण है।
अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं चाहती हूँ इस वीडियो पर 10 लाइक हो जाएं जल्दी से।
सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण है नाभिकीय संलयन। सूर्य में नाभिकीय संलयन द्वारा ऊर्जा उत्पन्न होती है। इसमें हाइड्रोजन के दो नाभिक मिलकर हीलियम बनाते हैं, जिसमें अपार ऊर्जा होती है। जब दो हल्के नाभिक परस्पर संयुक्त होकर एक भारी तत्व के नाभिक की रचना करते हैं तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। इसलिए सही ऑप्शन है डी नाभिकीय संलयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपिको आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया?
एपिको आंदोलन पांडुरंग हेगड़े ने 1975 में चलाया था। यह आंदोलन कर्नाटक राज्य से शुरू हुआ था। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य वनों का संरक्षण करना था, इसलिए सही ऑप्शन है D Pandurang Hegde. Next question है, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है?
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
भारतीय चंदन का संसार में सर्वोच्च स्थान है। इसका आर्थिक महत्व भी है। यह पेड़ मुख्यतः कर्नाटक के जंगलों में मिलता है तथा भारत के अन्य भागों में भी कहीं-कहीं पाया जाता है, इसलिए सही ऑप्शन है सी कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मोक सिटी ऑफ इंडिया की उपमा किसे दी गई है? स्मोक सिटी ऑफ इंडिया की उपमा कोलकाता को दी गई है, इसलिए सही ऑप्शन है सी कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया? सही आंसर है बी दिसंबर 2002 में। जैव विविधता अधिनियम 2002 में नियमित किया गया था। इसका उद्देश्य जैविक संसाधनों का संरक्षण करना, इनके धारणीय उपयोग का प्रबंधन करना और स्थानीय समुदायों के साथ उचित व न्याय संगत साझाकरण करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सुंदरवन किस चीज का उदाहरण है? सही ऑप्शन है बी ज्वारीय वन का। ज्वारीय वन व पर्यावरण की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। भारत में ये वन पश्चिम बंगाल के डेल्टाई भागों में, इसके अलावा अंडमान निकोबार में भी पाया जाता है। इसके साथ साथ ये वन महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के डेल्टाई भागों में भी पाए जाते हैं।
तो दोस्तों आज का 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आपने 10 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन का आंसर सही सही दिया है हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर से जरूर बताएं। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। हम आपसे अगली वीडियो में किसी नई क्विज के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए The GS Time देखते रहिए और अपना नॉलेज बढ़ाते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।